Hello everyone, welcome back to my channel. So अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। ये है Maulvi History का लास्ट पार्ट। इसमें मैं SubjectiveQuestion कराने वाली हूँ, 15 से 20 क्वेश्चन कराऊंगी ही। तो यहाँ पे मैं हर एक क्वेश्चन समझाऊंगी, लेकिन आप लोग बाद में खुद से भी रीड कीजिएगा। खुद से पढ़ा हुआ ज़्यादा समझ में आता है और ज़्यादा देर तक याद भी रहता है, तो आप लोग खुद से भी रीड किया करें। तो चलिए वीडियो को मैं शुरू करती हूँ। तो यहाँ पे आप लोग क्वेश्चन देखिए, इससे पहले कि जो 10 क्वेश्चन थे पिछले वीडियो में कंप्लीट कराई थी और आज इस वीडियो में जितने क्वेश्चन बन सकेंगे मैं कंप्लीट कराऊंगी। तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन है इस वीडियो का, गौतम बुद्ध को बौद्ध के नाम से कैसे जाना गया, वह किस तरह एक इल्म वाले इंसान बने? जवाब देखिए, तकरीबन तीन तीस साल की उम्र में गौतम ने अपने वालिद के घर या महल को खैरबाद कह दिया। वह ज़िंदगी की हकीकत को जानने के लिए घर से निकल पड़े। गौतम बुद्ध के घर का नाम सिद्धार्थ था। उन्होंने रियाज़त की रियाज़त के कई तरीक़ों का ईजाद किया। उनमें से एक ये था कि जिस्म को ज़्यादा से ज़्यादा तकलीफ़ देना, जिस्म जिसकी वजह से वह मरते मरते बचे। फिर उस इंतहाई ख़तरनाक तरीक़ों को छोड़कर वह कई दिनों तक मुकाशफ़ा में रहे और आखिरकार उन्हें इरफ़ान हासिल हुआ। उसके बाद से उन्होंने बौद्ध या दानिश्वर के नाम से पुकारे जाने लगे। बाकी ज़िंदगी उन्होंने मजहबी ज़िंदगी गुजारने की तालीम दी। यह था फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, सांची क्यों बच गया जबकि अमरावती क्यों बर्बाद हो गया? जवाब यहाँ पे आप लोग देखिए, शायद अमरावती की तलाश नस्बतन पहले हो गई थी, तब तक दानिश्वर हज़रात उस बात की अहमियत को नहीं समझ पाए थे कि किसी आसार क़दीमा की बाक़ियात को उठाकर ले जाने की बजाय उसे तलाश की जगह पर ही महफूज कर देना कितना अहम था। 1818 में जब सांची की तलाश शुरू हुई तो उसके 3 मरकज़ी दरवाज़े उस वक्त भी कायम थे। चौथा दरवाज़ा वहीं पर गिरा हुआ था और टीला भी अच्छी हालत में था। तब भी ये मशवरा दिया गया कि मरकज़ी दरवाज़ों को पेरिस या लंदन भेज दिया जाए। आखिरकार सांची का स्तूप कई वजहों से अपनी जगह पर कायम रहा, इसलिए वह आज भी कायम है, जबकि अमरावती का महाचैत्य अब सिर्फ एक छोटा सा टीला है जिसकी तारीख़ी अज़मत ख़त्म हो चुकी है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है, गुप्त अहद के मजहबी सूरत हाल को वाज़ेह कीजिए। तो जवाब देखिए, गुप्त अहद के तमाम हुक्मरान हिंदू मज़हब के मानने वाले थे, लेकिन वह दीगर मज़हब का भी एहतराम करते थे। जितने भी गुप्त अहद के तमाम जितने भी हुक्मरान थे वो क्या थे, हिंदू मज़हब को मानने वाले थे, लेकिन जितने और जो अदर मज़हब थे उन्हें भी, उनका भी एहतराम करते थे। उस अहद में जैन मज़हब और बौद्ध मज़हब का असर कम हुआ हो गया था। उसके बरख़िलाफ़ हिंदू मज़हब तरक्की के आसमान पर था। उस अहद में हिंदू मंदिरों की तामीर कराई गई, यज्ञ और होन वगैरह दोबारा मुनक़िद होने लगे। ब्राह्मणों का एहतराम बहुत था। बादशाह की तरफ से तमाम मज़हब के लोगों को पूरी आज़ादी थी ताकि अपनी ख्वाहिश के मुताबिक अपने तरीके से इबादत कर सकें। ओहदों पर बहालियाँ मज़हब या ज़ात की बुनियाद पर न हो कर सलाहियत की बुनियाद पर होती थीं। बौद्ध मज़हब ज़वाल पज़ीर था। उसके ख़ास असबाब थे सरकारी मदद नहीं मिलना और बौद्ध मज़हब के मुबल्लिग़ों में बदअनवानी का बोलबाला होना। ये था इस क्वेश्चन का आंसर। और आप सभी हो सके तो खुद से भी पढ़िए, एक दो बार पढ़िए, ज़्यादा समझ में आएगा और या ज़्यादा देर तक याद भी रहेगा। अब यहाँ पे आप लोग देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बौद्ध संगीतियों का बयान कीजिए। जवाब यहाँ पे देखिए, महात्मा बौद्ध की वफ़ात के बाद बौद्ध मज़हब की तशरीह के लिए चार बौद्ध मजलिसों का इनकाद हुआ, ठीक है, जिन्हें बौद्ध संगीति के नाम से भी जाना जाता है। पहला बौद्ध संगीति राजगीर में महाकश्यप की सदारत में हुई। दूसरी बौद्ध मजलिस का इनकाद बौद्ध मजलिस पाटलिपुत्र के नाम से आप लोग जानते होंगे, वहीं हुई, ठीक है, वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। दूसरी बौद्ध मजलिस का इनकाद बौद्ध मजलिस पाटलिपुत्रा में मोगली पत्रतिस की क़यादत में हुई, जबकि चौथी मजलिस कश्मीर के कनरल में वसुमित्र की सदारत में हुई, ठीक है। तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अल-बिरूनी के ज़रिया बताई गई ख़वातीन की हालत पर रोशनी डालिए, ठीक है। तो अल-बिरूनी के बारे में अभी आप लोग पढ़ लीजिएगा, अगर नहीं पढ़े हुए तो आगे मतलब कि इससे पहले जो मैंने एक दो वीडियो बनाया बताया था तो उसमें अल-बिरूनी के बारे में कुछ कुछ चीज़ बताई हूँ, ठीक है। तो आप लोग इनके बारे में पढ़ लीजिएगा। इससे रिलेटेड Exam में ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए मैं कह रही हूँ। जवाब यहाँ पे आप लोग देखिए, अल-बिरूनी के ज़रिए बताई गई ख़वातीन की हालत पर रोशनी डालिए। तो अरबी सियाल सिया अल-बिरूनी की किताब हिंद में मुताल्लिका अहद ग्यारहवीं सदी के हिंदुस्तान की ख़वातीन की हालत पर तफसीली रोशनी डाली है। उनके मुताबिक हिंदू लड़कियों की शादी बचपन में ही कर दी जाती थी, तलाक का रस्म नहीं था, अलबत्ता का रस्म राइज था, मर्द एक से ज़्यादा चार बीवियां तक रख सकते थे, कनीज़ दाश्ता और तवायफ़ का रस्म राइज था। मजमूई तौर पर अल-बिरूनी का बयान उस वक्त के समाज में ख़वातीन की कमज़ोर हालत को ज़ाहिर करते हैं। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे थोड़ा सा क्वालिटी सही नहीं है, बट यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, आइन अकबरी के मुताबिक मुगलिया अहद में टैक्स खराज के तयीन का कौन सा तरीका राइज था? तो यहाँ पे आप लोग देखिए तीन चार तरीका, तीन चार नहीं दो तीन तरीका दिया हुआ है, तीन दोनों तरी-, तीनों तरीके को आप लोग पढ़ लीजिए और थोड़ा सा बहुत समझ लीजिए इनके बारे में भी। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, मकतूबात पर एक नोट लिखिए, ठीक है। अब यहाँ पे से कुछ कुछ क्वेश्चन रहेगा, उस पर नोट लिखना रहेगा, किसी की ज़िंदगी के बारे में नोट लिखना होगा या फिर किसी चीज़ के बारे में नोट लिखना होगा, तो यहाँ पे मकतूबात पर एक नोट लिखना है, ठीक है। तो ये आप लोग को खुद से थोड़ा सा याद करना होगा। फिर क्वेश्चन देखिए, तारीख़ी हवालों की शक्ल में तज़किरों की अहमियत मुख्तसरन बयान कीजिए। तो इनके बारे में थोड़ा सा तज़किरा उज़किरा वाला क्वेश्चन आप लोग ये सब थोड़ा पढ़ लीजिए खुद से, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, आयागार निज़ाम के बारे में आप क्या जानते हैं? तो यहाँ पे जवाब देखिए, विजयनगर हुकूमत ने मुकामी इंतज़ामिया में राइज तरीक़ों में तब्दीली करके आयागार निज़ाम शुरू किया है। हर एक गांव को आज़ाद इंतज़ामी इकाई की शक्ल में तश्कील दिए तश्कील देकर बारह अफराद की जमात के ज़िम्मा ज़िम्मा इंतज़ामिया को हवाले कर दिया गया। इसी जमात को आयागार कहते थे। ये अफराद सरकारी ऑफिसर होते थे। उनका अहद ख़ानदानी होता था। उन्हें तनख्वाह की शक्ल में मालगुजारी और टैक्स से आज़ाद मुबीनी दी जाती थी। आयागार देही इंतज़ामी की निगरानी करते थे, देही यानी कि देहात की, ठीक है, देहात इंतज़ामिया की निगरानी करते थे, निगरानी करते थे और समाज में अमन व अमान का माहौल बनाए रखते थे। तो यहाँ पे आप लोगों को समझ में आया। कुछ कुछ क्वेश्चन आप लोग खुद से पढ़ना होगा, बिकॉज एक ही वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन मैं नहीं करा पाऊँगी। तो क्वेश्चन देखिए, मुग़लिया अहद में ज़मीन की ख़ास तौर से कितने किस्मों में दर्जा बंदी की गई थी? तो कितने दर्जों में की गई थी? तो यहाँ पे मंदरजा ज़ैल है, नीचे दिए गए हैं कितने हिस्सों में है, तो चार, ठीक है, चारों हिस्सों में की गई थी। इन चारों हिस्सों का नाम और इनके बारे में जान लीजिएगा आप लोग तो सही रहेगा, क्वेश्चन Exam में आ सकता है। तो यहाँ तक आप लोगों का टेन क्वेश्चन हो गया। टेन क्वेश्चन आगे के आप लोग खुद से रीड करना है और ख़ुद से पढ़ना है। इसमें जितने क्वेश्चन थे इंपॉर्टेंट वो सब तो मैं बता दी हूँ, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आ सकते हैं। तो आप लोग इसको स्क्रीनशॉट ले लें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें और इस सभी को आप लोग खुद से रीड कर लेंगे, ठीक है। वीडियो को पॉज करके आप सभी इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और इसमें से भी ये जो क्वेश्चन आप लोग देख रहे हो, मजहबी आज़ादी का क्या मतलब है, तो इसके बारे में थोड़ा बहुत आप लोग पढ़ लेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन history का, और ये है लास्ट पार्ट। इसके बाद दूसरे कोई सब्जेक्ट बच गया होगा तो उसका भी मैं वीडियो जल्द से जल्द ले आऊँगी। तो वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं।